हेलो फ्रेंड्स, फिर से लेकर के आई हूँ एक नए cake की रेसिपी। तो आइए चलते हैं आज की रेसिपी की ओर। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने cake की रेसिपी, जिसके लिए मैंने लिया है एक चम्मच इंस्टेंट coffee powder. आप कोई भी coffee powder ले सकते हैं, ब्रू ले सकते हैं, आपको जो मन करे आप वो coffee powder यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ा सा कुनकुना दूध में इसको आपको अच्छे से घोल लेना है, मिक्स कर लेना है। Coffee powder से जो chocolate cake होता है, इसका जो टेस्ट है वो भी और भी ज़्यादा बढ़कर आता है। अब हम ले रहे हैं एक बाउल जिसमें मैंने लिया है one by four cup of refined oil. ये बिना फ्लेवर वाला है और सेम क्वांटिटी में मैंने यहाँ पे यूज़ किया है milk मेड। इन दोनों ही चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है विस्कर से या फिर स्पैचुला से। अब यहाँ पर आगे मैं डाल रही हूँ one by four cup of sugar. अगर आप बहुत ज़्यादा मीठा नहीं पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर दो टेबलस्पून sugar use कर सकते हैं। बट इस क्वांटिटी में भी ये cake जो है बहुत ज़्यादा स्वीट नहीं होता है, इसलिए मैंने one by four cup use किया है। अब जो इंस्टेंट coffee powder हमने घोल कर रखा था वो मैंने यहाँ पर मिक्स कर दिया है और इन सारी ही चीज़ों को हमें अच्छे से विस्क कर लेना है, आपस में मिक्स कर लेना है, क्योंकि हमने इसमें sugar डाला है तो वो कंटिन्यू विस्क करते हुए थोड़ा सा मेल्ट हो जाता है। अब यहाँ पर मैंने सेम कप जिसमें मैंने एक कॉफ़ी घोल कर रखा था उसमें से आधा कटोरी दूध लिया है। ये आधा कटोरी मेज़रमेंट कप के हिसाब से अगर आप लेंगे तो one by four cup milk होगा। इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। जब आप cake बना रहे हो तो cake बनाने, cake के बैटर से पहले आपको आपका ओटीजी प्री हीट कर लेना है, साथ ही आपका जो cake टिन है उसे भी रेडी कर लेना है। अब जो ड्राई ingredients है वो हम छान कर लेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है एक कप मैदा, एक चौथाई कप मैंने यहाँ पे rich cocoa powder use किया है और साथ ही मैंने यहाँ आधा छोटा चम्मच baking soda और एक चम्मच baking powder use किया है। ये सारी ही चीज़ों को स्पैचुला से इस तरीके से छान लें। छान कर यूज़ करने से हमारा जो सॉफ्ट cake होता है वो और भी ज़्यादा सॉफ्ट बनता है, मॉइस्चर अच्छा उसमें होता है और उसमें फ्लफीनेस काफ़ी अच्छा आता है। अब स्पैचुला से कट एंड फोल्ड मेथड के थ्रू आपको इसको अच्छे से स्लोली मिक्स कर लेना है। बैटर काफ़ी गाढ़ा रहेगा तो हम उसके आगे आ, कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे, क्योंकि हमें बहुत गाढ़ा बैटर cake के लिए नहीं चाहिए होता है। अगर आप टूटी फ्रूटी या फिर पाउंड cake बना रहे हैं तो उसका जो बैटर होता है वो थोड़ा थिक होता है, बट अगर आप क्रीम cake के लिए कोई cake यूज़ कर रहे हैं या थोड़ा सा क्रीमीनेस चाहिए तो आपको थोड़ा सा लिक्विड बैटर यूज़ करना होगा।
देख सकते हैं हमारा जो chocolate cake का बैटर है रेडी हो चुका है, बट इसमें मैं दो से तीन टेबलस्पून दूध और डाल रही हूँ ताकि इसकी जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल परफेक्ट हमें मिले और हमारा cake बिल्कुल मॉइस्ट और परफेक्ट बन करके तैयार हो। मैंने अपना cake टिन जो है रेडी कर लिया है, साथ ही अपना जो ओटीजी है उसे मैंने प्री हीट कर लिया है 10 मिनट के लिए 170 डिग्री सेल्सियस पर। अब इस बैटर को ट्रांसफ़र कर रही हूँ मैं अपने छः इंच के cake टिन पर, जिसमें मैंने नीचे बटर पेपर लगा लिया है और चारों तरफ़ से उस टिन को थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है। सारा का सारा बैटर आपको इसमें ट्रांसफ़र कर लेना है। ट्रांसफ़र करने के बाद आप इस cake टिन को थोड़ा सा टैप करें ताकि इसमें एयर बबल्स पूरी तरह से रिमूव हो जाए। आप देख सकते हैं जो मैंने cake बेक किया था कितना अच्छा फूल करके रेडी हुआ है। टूथपिक की हेल्प से इसे ज़रूर चेक करें कि अंदर ये कहीं कच्चा तो नहीं है। परफेक्टली cake हमारा बेक हो चुका है। जब तक ये ठंडा हो रहा है हम तैयारी करते हैं इस cake की Icing की। Icing के लिए सबसे पहले मैंने कुछ यहाँ पर chocolate के गार्निशिंग्स रेडी किए थे। वाइट chocolate कंपाउंड मैंने यूज़ किया था। टोटल मैंने 250 ग्राम वाइट chocolate compound use किया था, जिसे मैंने माइक्रोवेव में मेल्ट करके लिया था। मेल्ट करने के बाद अच्छे से जब आपका chocolate मेल्ट हो जाए तो इसमें हमें डालना है chocolate powder, chocolate का कलर। तो कलर के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया था, देखिए Nandi जो एक ब्रांड है chocolate का, उसके लिए स्प्रे पाउडर आता है इस तरीके से पैकेट में। हंड्रेड रुपीज़ का ये पैकेट होता है। ब्राइट रेड कलर इसमें था जो मैंने मंगाया था। काफ़ी अच्छा इसका टेक्सचर था, काफ़ी चिकना सा ये पाउडर था और बहुत ही परफेक्ट इसका कलर था। अगर आप इसे स्प्रे पाउडर में यूज़ करेंगे तो भी बहुत अच्छा होगा। आप किसी भी chocolate में इसे यूज़ कर सकते हैं। पाउडर कलर स्पेशली चॉकलेट्स के लिए बनाए जाते हैं। क्योंकि मुझे थोड़ा ज़्यादा रेड कलर चाहिए था तो मैंने थोड़ा सा इसमें और ऐड किया था। अप्रॉक्स मैंने इसमें दो table spoon red colour add किया था, बिल्कुल परफेक्ट ब्राइट रेड कलर के लिए। तो आप देख सकते हैं कलर कितना प्यारा इसका आ रहा है। और अच्छे से आपको chocolate के साथ इसे मिक्स कर लेना है, इसमें कोई भी कड़वापन नहीं आएगा। इस तरीके से कोई भी एक जिपर प्लास्टिक ले ले या कोई भी बटर पेपर ले ले और जो आपने chocolate मेल्ट किया है उसे इसमें पूरा ट्रांसफ़र कर दें और स्पैचुला की हेल्प से इसे अच्छे से स्प्रेड कर दें। देखिए चारों तरफ इक्वली इस तरीके से मैंने इसे स्प्रेड कर दिया था और मुझे थोड़ा सा ग्लिटर फॉर्म में ये गार्निशिंग चाहिए थी, इसलिए मैंने यहाँ पर ऊपर से रेड कलर का ग्लिटर जो आता है, एडिबल ग्लिटर होता है, वो भी मैंने यहाँ पे स्प्रिंकल किया था।
ग्लिटर मैंने इस तरीके से स्प्रेड किया था तो ये बहुत परफेक्टली स्प्रेड नहीं हो रहा था, इसलिए मैंने दूसरा मेथड यूज़ किया। दूसरे मेथड के लिए मैंने चाय की छन्नी ली और उसमें सारा ग्लिटर पाउडर जो है डाल दिया और उसके बाद ये परफेक्टली मेरे चॉकलेट में स्प्रेड हो गया। अच्छे से ड्राई होने के बाद मैंने इस तरीके से छोटे कुकी कटर का हार्ट शेप लिया और बड़ा लिया और इसको इस तरीके से मैंने कट कर लिया। कट मार्क्स आप लगा लेंगे तो परफेक्टली आपकी जो गार्निशिंग है वो रेडी हो जाएगी। इस तरीके से कई तरह के चॉकलेट गार्निशिंग आप रेडी करके फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और मैं जनरली ऐसा ही करती हूँ क्योंकि जब केक के ऑर्डर्स आते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास इतना टाइम हो कि आप उसे प्रिपेयर कर सकें। अब यहाँ पर देखिए मैंने one cup chocolate cream use किया था, डिलाइट का chocolate cream है, रॉयल chocolate cream है, काफ़ी अच्छा इसका फ्लेवर होता है, आप ये यूज़ कर सकते हैं। वन के जी का बॉक्स आता है हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज़ का। अब आप देख सकते हैं मैंने जो chocolate cake रेडी किया था कितनी अच्छी उसकी जाली पड़ी है, कितना अच्छा स्पॉन्ज आया है और ठंडा होने के बाद वो परफेक्टली बेक होने के बाद ठंडा हो गया और ये बाहर मैंने निकाल लिया है। इसे मैंने सिर्फ दो स्लाइस में कट किया था क्योंकि ये जो केक था ये मैंने अपने बच्चों के लिए स्पेशली बनाया था। मेरी दीदी के बच्चे आए हुए थे, उन्हें ये केक खाना था, उन्हें chocolate cake बहुत पसंद है, तो स्पेशली उनके लिए मैंने ये केक बनाया था। और ये देखिए चॉकलेट का गनाश मैंने भर भर के डाला था क्योंकि बच्चों को chocolate cake में स्पेशली चॉकलेट्स जब मिलते हैं तो उन्हें बहुत मज़ा आता है। केक से ज़्यादा वो पहले उसमें चॉकलेट सर्च करते हैं कि इसमें कितना चॉकलेट हमें मिल रहा है। तो मैंने इसमें चोको चिप्स डाले थे, ऊपर से चॉकलेट्स लगाए थे और ये देखिए ये इतना स्पॉन्ज सॉफ्ट बना था केक की गलती से मुझसे ये थोड़ा सा ब्रेक हो गया था, बट स्टिल मैंने उसे इस तरीके से कवर करके परफेक्टली चॉकलेट का जो है केक कंप्लीट कर लिया था और इसमें क्रम कोटिंग इस तरीके से कर दी थी। गर्मी का सीज़न था तो थोड़ा टाइम लग रहा था, बट बहुत अच्छे से ये रेडी हो गया था। पूरी तरह से सिर्फ डेकोरेट करने वाली हूँ। तो ये देखिए जो हार्ट शेप्स हमने बनाए थे वो रेडी हो चुके हैं और कितना परफेक्टली हमारा जो हार्ट है वो बनकर के तैयार हो गया है। तो बहुत सारे हार्ट्स बनकर तैयार थे, तो कुछ मैंने केक में यूज़ किया था और कुछ मैंने अपने बॉक्स में रेडी करके रख दिया था। ऊपर से मैंने देखिए चॉकलेट का गनाश फिर से इसमें डाला था क्योंकि बच्चों को स्पेशली ये जो ब्लैक कलर का चॉकलेट होता है ना वो बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगता है और बहुत अट्रैक्टिंग भी दिखता है इससे हमारा केक। और साइड्स में मैंने जो हार्ट शेप्स बनाए थे चॉकलेट के उससे मैंने इसे पूरा डेकोरेट कर दिया था। तो नो डाउट हमारा जो केक था वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रहा था। आप चाहें तो इससे भी छोटे छोटे हार्ट शेप्स बना सकते हैं, बड़े छोटे मिक्स करके आप इस तरीके से केक को कंप्लीट कर सकते हैं। ऊपर से थोड़ा सा मैंने ये नया ट्रायल लिया था जो बहुत परफेक्टली बन करके नहीं आया था, बट फिर भी अच्छा दिख रहा था। और ऊपर से फिर मैंने चोको चिप्स ऐड कर दिया था और उनको फायर केक देखना था कि फायर केक कैसा होता है, तो मेरे पास ये मिस्टर मिसेस का जो टैग था वो बचा हुआ था तो मैंने उसी में उनका फायर केक बनाया था, जिसका शॉर्ट वीडियो मैंने आप सबके साथ शेयर भी किया था। तो वो शॉर्ट वीडियो तो मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर नहीं कर रही हूँ, बट यहाँ पर मैंने शेयर किया है कि ये पूरा केक मैंने कैसे प्रिपेयर किया था। ये देखिए परफेक्टली इसका जो लुक है अब हमारे सामने है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। Bye bye.